पिछले पार्ट में हमने देखा कोई मिगेल के पिता को किडनैप कर लेता है। पुलिस वाले उसकी टीम को गिरफ्तार कर लेते हैं। पहले तीन एपिसोड की कहानी Part 1 में है। अगर आपने अभी तक Part 1 नहीं देखा तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब चलिए देखते हैं आगे। मिगेल अपने पिता के पीछे जाता है, मगर किडनैपर उनको गाड़ी में बिठाकर ले जाता है। मिगेल एनिस के हाथ लग जाता है, मगर उसके जख्म अभी कच्चे थे। वो बेहोश हो जाता है। उसको हॉस्पिटल में और बाकी सबको जेल में रखा जाता है। एनिस को देखकर ऑक्टोवियो कहता है, हमारे तो लग गए। एनिस ऑक्टोवियो की एक्स गर्लफ्रेंड है जो सबसे ज्यादा खतरनाक है। एनिस एक एक करके सबसे पूछताछ करती है, मगर कोई भी सच नहीं बताता। लूकस माइनर है, 18 को होने में अभी एक दिन बाकी था। वो मदद के लिए अपनी माँ को कॉल करता है, लेकिन खराब नेटवर्क की वजह से वो लूकस की बात ठीक से नहीं सुन पाती और उसको मजे करने के लिए कहकर फोन काट देती है। एनिस परेशान हो जाती है, मगर उसके हाथ कुछ नहीं लगता। तभी उसके लिए कोर्ट से कुछ पेपर्स आते हैं। एनिस के पति ने बेटे की कस्टडी के लिए एनिस पर केस कर दिया था। उसको अपने पति पर बहुत गुस्सा आता है। पूछताछ के लिए एनिस हॉस्पिटल में मिगेल के पास जाती है, जहां उसको पता चलता है कि स्पेनिश आदमी की बॉडी पर खजाने का मैप बना हुआ था, इसीलिए किसी ने उसकी चमड़ी निकाल ली। मिगेल को भी जेल में डाल दिया जाता है। ऑक्टावियो जेल से भागने का प्लान बनाता है। एनिस मिगेल के पिता और खजाने के बारे में इंटरनेट में सर्च करती है। ऑक्टावियो भागने का सारा प्लान बना लेता है और तभी चीफ इंस्पेक्टर आकर कहता है, चलो सब अपने अपने घर जाओ। उन सबको आर्यल ने छुड़वाया था। मिगेल चाचा विल्सन से मून स्टोन के बारे में पूछता है, जिसे भाग दौड़ में मिगेल ने कहीं खो दिया था। आर्यल को लिली ने मैसेज करके बुलाया था। उसको देखकर मिगेल गुस्सा होता है, लेकिन आर्यल कहता है कि मैं ओल्ड एज होम गया था, तुम्हारे पापा वहां से मिसिंग है। वो पूछता है कि तुम लोग उस दिन म्यूजियम में क्यों आए थे, उन मैप्स में ऐसा क्या है? लेकिन सब चुपचाप वहां से चले जाते हैं। एनएस डायरेक्टर पर गुस्सा होती है कि उसने बिना जांच के सबको जाने दिया, तुमने उनको छोड़ने के लिए कितना पैसा खाया। मिगेल लिली से पूछता है, तुमने आर्यल को मदद के लिए क्यों बुलाया? लिली कहती है कि उसकी मदद लेनी पड़ी क्योंकि हमारा बाहर आना जरूरी था। सितलाली और ऑक्टावियो मिगेल का साथ छोड़कर जाने लगते हैं। वो कहता है, मुझे तुम सबकी जरूरत है, मेरे पापा उनके पास हैं। लिली उसे किडनैपर को स्टोन देकर अपने पापा को वापस लाने के लिए कहती है, मगर वो स्टोन मिगेल के पास नहीं था। काने के जासूस उनके पीछे थे, जिन्हें ऑक्टावियो देख लेता है। फिर सबके फोन एक साथ बजने लगते हैं। काना मिगेल से कहता है कि मुझे वो तीनों स्टोन चाहिए, वरना मैं तुम सबको बर्बाद कर दूंगा, तुम कभी भी अपने पापा को नहीं देख पाओगे। मिगेल अपने साथियों से कहता है, हम तीनों स्टोन ढूंढेंगे, मेरे पापा को वापस लाएंगे और सारा खजाना भी हमारा होगा। मुझे नहीं पता कैसे, पर साथ मिलकर हम कुछ तो कर ही लेंगे। हुआन मोरालेस को होश आता है। वो काने से पूछता है कि तुम कौन हो? काना कहता है कि मैं एक आर्कोलॉजिस्ट हूँ। हुआन उसको मजाक करता है, तुम आर्कोलॉजिस्ट कम इजिप्ट के मम्मी ज्यादा लगते हो। हुआन पूछता है, मुझे ऐसे बांध कर क्यों रखा है? काना कहता है, जब तक तेरा बेटा नहीं आएगा तुम यहीं रहोगे। जिसपे मोरालेस कहता है, अरे यार अगर वो आने वाला है तो शायद मेरी मौत यही होगी। एनिस अपने बेटे से कॉल पर बात करती है, लेकिन तभी उसका एक्स हस्बैंड आकर उसको कोर्ट में मिलने के लिए कहता है और कॉल कट कर देता है, जिसका गुस्सा वो एक दीवार पे निकालती है। काने के आदमी अभी तक इनके पीछे थे। सब लोग विल्सन के ऑफिस में जाते हैं, जहां वो आगे का प्लान बनाते हैं, तीनों स्टोन को कहाँ और कैसे ढूंढा जाए।
मिगेल तीनों स्टोन और खजाने की बैक स्टोरी बताता है। पेड्रो, अलोंसो और फ्रांसिस्को तीनों एक नंबर के हरामी थे। अलोंसो खाने, पेड्रो दारू और फ्रांसिस्को जुए का शौकीन था। मतलब तीनों को पार्टी करना बहुत पसंद था। हो सकता है फ्रांसिस्को को कुछ औरतों के साथ प्यार हो गया हो, जिनके साथ उसने अपने लोगों के राज बता दिए होंगे, जिनमें से एक राज था अस्तो का खजाना। एक ऐसा पुश्तैनी खजाना जो सदियों से उनके पास था और किसी को उसके बारे में पता भी नहीं था। लालच में तीनों एक दूसरे पर शक करने लगे। ऑक्टोवियो पूछता है, फिर क्या हुआ? लेकिन मिगेल को आगे कुछ भी नहीं पता था। बाकी दो स्टोन कहाँ मिलेंगे, इसका पता केवल उसके पापा या उनकी डायरी से चलेगा। सब लोग मिलकर काने के आदमियों को चकमा देने के लिए एक एक करके वहां से निकलते हैं। लिली पहले जाती है, जिसका पीछा एक आदमी करता है। फिर ऑक्टोवियो उनकी गाड़ी के नीचे छिप जाता है। विल्सन और मिगेल अपनी गाड़ी लेकर निकलते हैं। एक आदमी को वहीं छोड़कर दूसरा उनके पीछे चला जाता है। रास्ते में मिगेल गाड़ी से कूद जाता है और विल्सन गाड़ी लेकर सीधा निकल जाता है। ओल्ड एज होम जाकर मिगेल अपने पापा की डायरी ढूंढता है, जहां उसको एक पुराना ग्लोब मिलता है, जिसके अंदर उसके पापा ने डायरी को छिपा कर रखा था। खजाने के और सुराग पता लगाने के लिए लिली आरियल के घर जाती है। अलोंसो और पेड्रो के बारे में पूछने पर आरियल कहता है कि मेरे पास उनकी एक पुरानी तस्वीर है। हुआन की डायरी से मिगेल को बाकी दो स्टोन्स के बारे में भी पता चल जाता है, जो असल में खजाने की चाबियां थी। आरियल वो तस्वीर लिली को दिखाता है, जिसे वो मैग्नीफायर के साथ बहुत अच्छे से देखती है। आरियल कहता है कि इस खजाने का कोई वजूद नहीं, ये सिर्फ किस्से कहानियों में है। तस्वीर देखकर लिली बिना कुछ कहे वहां से चली जाती है। काने के आदमी को डाउट होता है। वो विल्सन के ऑफिस में देखने जाता है, जहां कोई नहीं था। लूकस सारे रेडियो सिग्नल जाम कर देता है। काने से बात करने के लिए उसको अपना फोन इस्तेमाल करना पड़ता है और काने की लोकेशन ट्रेस हो जाती है। लूकस कॉल कनेक्ट करता है और मिगेल अपने पापा से बात करवाने को कहता है। वो अपने पापा से डायरी और खजाने के बारे में बात करता है। उसके पापा स्टोन्स के बारे में बताते हैं। तीनों स्टोन मिलकर एक चाबी बनाते हैं। तीनों एक दूसरे पर शक करने लगे थे, इसलिए उन्होंने खजाने को एक तीन चाबियों वाले बॉक्स में रखा ताकि तीनों मिलकर ही उसे खोल सके। मिगेल अपने पापा से फोकस करके बताने को कहता है कि वो दो स्टोन कहाँ मिलेंगे, मगर हुआन कहता है मुझे नहीं पता उन स्टोन्स का वजूद है भी या नहीं, अगर था भी तो उनके साथ ही दफन हो गया होगा। लिली मिगेल को कॉल करके बताती है कि वो तीनों चाबियां हैं। लोग चाबियां हमेशा अपने पास रखते हैं और वो स्टोन अब उनकी कब्र में मिलेंगे। अपने रूम में आते ही एनएस मिगेल को गन पॉइंट पे लेती है और पैसों की डिमांड करती है। मूनस्टोन एनएस के पास था, वो भी खजाने में हिस्सा मांगती है। ऑक्टोवियो काणे के आदमी की गाड़ी से उनके अड्डे पर पहुंच जाता है, लेकिन काना वहां से पहले ही निकल गया था। आगे हम काणे को आरियल के साथ देखते हैं, जो रियल में उसका बॉस है और खजाने को पाना चाहता है। अगले एपिसोड में लिली एक नन बनकर ऑक्टोवियो, लूकस और सितलाली के साथ एक चर्च में जाती है, जिसके नीचे अलोंसो की कब्र थी। मिगेल विल्सन के साथ पेड्रो का स्टोन ढूंढने जाता है, जिसकी कब्र को कुछ साल पहले ही किसी ने लूट लिया था। बाद में इंटरपोल ने कब्र लूटने वालों को पकड़ लिया और लूट का सारा सामान एक वेयर हाउस में पहुंच गया। लिली फादर से कहती है, ये लड़की बहुत बीमार है, ये मुर्दों की भाषा समझती है। मिगेल और विल्सन वेयर हाउस में स्टोन चुराने जाते हैं। लिली फादर को पैसे देते हुए कहती है, हमें कब्रों के पास जाकर इसका इलाज करना होगा, ये पैसे गरीबों में बांट देना।
वेयर हाउस में मेगल को स्टोन मिल जाता है, लेकिन सिक्योरिटी वाले उनको पकड़ लेते हैं। चर्च के नीचे लूकस, सितलाली और ऑक्टावियो को अलोंसो की कब्र मिल जाती है। ऑक्टावियो कब्र को तोड़ने लगता है। दूसरी ओर सिक्योरिटी वाले पुलिस को बुलाते हैं, जहां एनएस आती है। वो गार्ड से सबूत के तौर पर स्टोन लेती है और उन दोनों को वहां से ले जाती है। अलोंसो की कब्र तोड़ने के बाद उनको भी अर्थ स्टोन मिल जाता है। वो लोग स्टोन लेकर चर्च से निकल जाते हैं। फादर बेचारा अखबार के टुकड़े गिनता रह जाता है। अब तीनों स्टोन इनके पास थे। सब लोग लुकस के रूम में जमा होते हैं। एनिस को मिगल के साथ देखकर सब गुस्सा होते हैं, मगर वो सब संभाल लेता है। मेगल तीनों स्टोन को मिलाकर देखता है और चाबी बनाता है, जिसके साथ खजाने का बक्सा खुलेगा। तभी लूकस की मम्मी रूम में आ जाती है, जिसे देखकर सब लोग बाहर चले जाते हैं। लूकस की मम्मी बहुत खुश होती है कि उसके बेटे के दोस्त भी हैं उस मेगल को छोड़कर। सब लोग एंजॉय करते हैं। तभी काना मेगल के लिए एक नोट भेजता है, तीनों स्टोन रात दस बजे तक हमें पहुंचा देना। आर्यल खजाने के बारे में Juan Morales से पूछता है, मगर वो कहता है कि मुझे किसी खजाने का पता नहीं। अगर मेरी डायरी मेरे पास होती तो शायद मैं तुम्हें कुछ बता सकता था। यहाँ सब लोग अपने अपने काम में लग जाते हैं। विल्सन स्टोन्स के डुप्लीकेट बनाने में लग जाता है। सितलाली और लुकस शॉपिंग के लिए जाते हैं और मेगल लिली के साथ जाता है। लुकस की मम्मी ने उसका कार्ड ब्लॉक करवा दिया था, लेकिन सितलाली स्टोर से सारा सामान चुरा लेती है और दोनों भाग जाते हैं। लिली और मेगल आर्यल के पास जाते हैं। मेगल उसे रिक्वेस्ट करता है, मेरे पापा को सही सलामत लाने के लिए मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। आर्यल एक शर्त पे मदद करने को मान जाता है कि वो खजाना मेरे म्यूजियम में होना चाहिए, जिसे मेगल मान जाता है। मेगल अपने पापा की डायरी उसे देते हुए कहता है, मुझे इसमें कुछ नहीं मिला, शायद तुम्हें कुछ मिल जाए। डील होने तक आर्यल लिली को अपने साथ रुकने के लिए कहता है। एनिस ऑक्टावियो उस जगह पर जाते हैं जहां डील होनी थी, मगर उनको समझने में ज़्यादा देर नहीं लगती कि डील यहां नहीं होगी, क्योंकि यहां चारों तरफ सिक्योरिटी कैमरा लगे हुए थे। आर्यल लिली को अपनी बोट पे ले जाता है। लुकस सितलाली के साथ मजे करने में बिजी था। लिली शराब लेने के बहाने नीचे जाती है, जहां एक रूम में आर्यल ने मेगल के पिता को लॉक करके रखा हुआ था। लिली बोट में मेगल के पिता को ढूंढ लेती है, लेकिन पीछे से आर्यल आ जाता है। सितलाली कमीला बनकर लुकस के माता पिता से मिलती है। अपनी सोशल मीडिया प्रोफाइल दिखाने के बहाने वो लुकस की माँ का वॉलेट निकालकर उसमें से कार्ड चुराती है। खाने के बाद सितलाली और लुकस दोनों एंजॉय करने लगते हैं। सितलाली के हाथ लगाते ही लुकस नर्वस हो जाता है और वहां से चला जाता है। विल्सन तीनों स्टोन के डुप्लीकेट बना लेता है। तभी गाना कॉल करता है और उनको मिलने के लिए दूसरी जगह बुलाता है। आर्यल अपने लोगों के साथ मदद करने के इरादे से आता है। लिली हुआन को होश में लाती है। आर्यल लिली को भी उसके साथ ही बंद कर गया था। काना स्टोन लेने के लिए अपने आदमियों के साथ आता है और पीछे छिपे हुए लोकस और सितलाली को भी निकाल लाता है। विल्सन स्टोन्स काने को देता है और तभी आर्यल इनको छोड़कर काने की साइड हो जाता है। उसे पता था कि ये स्टोन नकली हैं। वो लुकस को मारने की धमकी देकर विल्सन को रियल स्टोन देने के लिए कहता है। विल्सन को रियल स्टोन देने पड़ते हैं। जब आर्यल वो स्टोन लेकर वहां से जाने लगता है, मिगल कहता है, भाई अपने हाथ धो लिया करो, तुम्हें क्या लगा मैं अपने पापा के लोशन की स्मेल नहीं पहचानूंगा। लुकस सारी लाइट्स बंद कर देता है।
आरियल के आदमी ही उस पर गन तान देते हैं जिन्हें मेगल ने खरीद लिया था। सब लोग वहां से निकल जाते हैं। एनएस ऑक्टावियो मेगल के पापा और लिली को आरियल की बोट से छुड़वा कर ले आते हैं। लिली आते ही मेगल को एक मसालेदार थप्पड़ मारती है, क्योंकि मेगल को पहले से पता था कि उसके पापा आरियल के पास है। सब लोग निराश होते हैं कि तीनों स्टोन हाथ से चले गए, लेकिन मेगल ने उनको दो असली और एक नकली स्टोन दिया था। मेगल हुआन से पूछता है कि उन स्पेनिश लोगों ने खजाना कहाँ छुपाया था, लेकिन हुआन का फ्यूज फिर से उड़ जाता है। लिली एक कब्र की बात करती है और इनको पता चल जाता है कि खजाना उसी पिरामिड में है जहां वो कब्र है। सब लोग एक नए सफर के लिए निकलते हैं। एक प्लेन लेकर वो पार्टी करते हुए पिरामिड से खजाना लेने जाते हैं। ऑक्टावियो को छोड़कर सब लोग नशे में फुल हो जाते हैं। इन सब के सोते ही पायलट प्लेन को ऑटो पायलट पे लगाकर प्लेन से कूद जाता है। अगले एपिसोड में ऑक्टावियो सबको होश में लाता है और कहता है, भाई उठो, पायलट प्लेन छोड़कर भाग गया। वो लोग कॉकपिट का दरवाजा तोड़ने की कोशिश करते हैं, मगर प्लेन तो किसी को उड़ाना ही नहीं आता। सब लोग एक दूसरे पर शक करने लगते हैं, कोई तो गद्दार है। और प्लेन में शराब लेकर कौन आया? ऑक्टावियो ने शराब नहीं पी थी। ऑक्टावियो सबसे पूछता है, एक एक करके बताओ पिछली रात कौन कहाँ था। पहले विल्सन बताता है, तुम सबसे मिलने के बाद मैं सीधा अपने घर गया, लेकिन असल में कुछ लोगों ने उसकी अच्छे से धुलाई की थी जिनके विल्सन ने पैसे देने थे। प्लेन में केवल तीन पैराशूट थे और ये लोग साथ। अब मेगल की बारी थी। मेगल कहता है, अपने पापा से मिलने के बाद मैंने प्लेन बुक किया, फिर लूकस के साथ जाकर गेम खेला और सो गया। लूकस भी उसकी हाँ में हाँ मिलाता है। लिली कहती है, सबसे मिलने के बाद मैं अपने घर गई, सामान पैक किया, अपने कुत्ते को खाना दिया और सो गई। लेकिन रात में किसी ने उस पर हमला किया था जो उसे मारने आया था। सितलाली कहती है, मैंने रात को बहुत पार्टी की, मगर सितलाली पहले अपने घर गई थी, फिर लूकस के घर उसके पैसे चुराने। एनिस बताती है, मैं अपने घर गई, सूप बनाया, सो गई। ऑक्टावियो से पूछने पर वो कुछ नहीं बताता। मेगल उसको अपना फ़ोन दिखाने के लिए कहता है, लेकिन ऑक्टावियो मना करता है। प्लेन क्रैश होने लगता है, लेकिन मेगल ऑक्टावियो का फ़ोन देखने की जिद करता है। ऑक्टावियो गुस्से में आ जाता है और सबको मारने की धमकी देता है। हाथापाई में लिली को धक्का लगता है और वो प्लेन से बाहर गिर जाती है। मेगल पैराशूट लेकर उसके पीछे कूद जाता है। सितलाली लूकस के साथ पैराशूट लेकर कूद जाती है। अब केवल एक पैराशूट बचा था। एनिस कहती है, हम तीनों एक साथ जाएंगे, लेकिन ऑक्टावियो विल्सन और एनिस को पैराशूट के साथ प्लेन से धक्का मार देता है और खुद प्लेन में ही रह जाता है। मेगल और लिली दोनों सेफली नीचे आ जाते हैं। असल में मेगल ने रात को लिली की जान बचाई थी और दोनों रात को एक साथ थे। एनिस और विल्सन दोनों एक पेड़ पर लटके हुए थे। सितलाली और लुकस भी सेफली नीचे आ जाते हैं, मगर बाकी सबसे बहुत दूर थे। मेगल के पूछने पर एनिस बताती है, मेरा एक्स हस्बैंड बहुत बड़ा जलनखोर है और उसने मेरे बेटे को मुझसे छीन लिया है, जिसे वापस लाने के लिए मुझे बहुत सारा पैसा चाहिए। लुकस सितलाली से पूछता है, रात तुम मेरे कमरे में आई थी, मगर तुमने वो पैसे क्यों नहीं चुराए? सितलाली कहती है, हर बात बताना जरूरी नहीं होता, और इनका रोमांस शुरू हो जाता है, लेकिन लुकस शुरू होने से पहले ही खत्म हो जाता है। विल्सन बीमार लग रहा था। वो लिली से कहता है, मेगल को धोखा मत देना। लिली कहती है, तुम्हें मेगल को बता देना चाहिए तुम बीमार हो। विल्सन को कैंसर था जिसका इलाज होने में बहुत देर हो चुकी थी।
लूकस शर्म से पानी पानी हुआ बैठा था, मगर सितलाली कहती है ये नॉर्मल है। और तभी सब लोग वहां आ जाते हैं। जंगल को पार करके वो लोग खजाने वाले पिरामिड तक आ जाते हैं, मगर काना वहां पहले ही पहुंच गया था। लिली ने इनको धोखा दिया था, वो काने के साथ चली जाती है। काने के आदमी बाकी सबको पिरामिड में बंद करके वहां से निकल जाते हैं। लिली आर्यल के घर जाती है और उसको एक पुराना लेटर देती है जो उसको पिरामिड में मिला था, जिसमें लिखा था फ्रांसिस्को सबको धोखा देकर खजाना लेकर भाग गया। दूसरी ओर ऑक्टावियो आकर सबको पिरामिड से निकालता है और मिगेल को एक पंच मारता है, क्योंकि उसकी वजह से ही वो मरने वाला था। और हमें यही पता चलता है कि वो फ़ोन क्यों नहीं दिखा रहा था, क्योंकि रात को वो एनिस के साथ था और दोनों ने खूब पार्टी की थी। सब पिरामिड से बाहर आ जाते हैं। आर्यल को विश्वास हो जाता है कि वो डॉक्यूमेंट असली है जो लिली ने उसको लाकर दिया था। लिली का दिमाग खटकता है और वो कहती है मुझे पता है खजाना कहाँ गया होगा। फ्रांसिस्को दो शिप के साथ युकातान से बाहर निकला था, लेकिन वो केवल एक शिप लेकर क्यूबा पहुंचा जिसमें खजाना था। वो शिप कहीं रास्ते में ही डूब गया था। दोनों खजाने का सुराग मिलने से बहुत खुश होते हैं और एंजॉय करते हैं। आर्यल को दारू चढ़ने लगती है। लिली ने कुछ मिलाकर उसको पिला दिया था। मिगेल अपनी टीम के साथ वहां आता है और लिली उसकी साइड हो जाती है, क्योंकि उसने कभी मिगेल का साथ छोड़ा ही नहीं था। इतने में काना अपने आदमियों के साथ आ जाता है। आर्यल कहता है कि मुझे खोलो, मगर वो उसकी टांग में गोली मार देता है। काना मीगल से पूछता है, क्या तुम्हें अभी तक याद नहीं आया कि मैं कौन हूँ? तुमने और तुम्हारे बाप ने मुझे लूटा था और मेरा चेहरा तुमने जलाया था। मीगल कहता है, यार वो बचपन की बात है। वो मीगल को गोली मारने लगता है और विल्सन बीच में आकर उसको बचाता है, लेकिन काना विल्सन को अपने खंजर से मार देता है। गुस्से में मीगल काने पर हमला करता है, मगर काने पे उसकी मार का कोई असर नहीं होता। काना सबको रस्सियों से बांधकर रूम में एक लाइटर जलाकर रूम लॉक कर देता है। थोड़ी ही देर में फायर सिक्योरिटी सिस्टम शुरू हो जाता है और रूम का ऑक्सीजन लेवल गिरने लगता है। एनिस और ऑक्टावियो मजे से बातें कर रहे थे, तभी एनिस की नज़र स्क्रीन पे जाती है जिसमें कैमरा फुटेज एक ही लूप में चल रहा था। सितलाली अपनी रस्सी खोल लेती है। एनिस और ऑक्टावियो उनको बचाने के लिए जाते हैं। रूम में ऑक्सीजन की कमी से सबकी हालत खराब हो चुकी थी। काने के बंदों को मारकर एनिस ऑक्टावियो दरवाजा खोलने की कोशिश करते हैं। सितलाली अंदर से एक प्लेट के साथ कोशिश करती है। पूरी जान लगाकर ऑक्टावियो दरवाजा खोल देता है। एनिस और सितलाली सबकी रस्सियां खोल देते हैं। विल्सन अभी जिंदा था। मेगल उसको हॉस्पिटल में ले जाने के लिए कहता है। विल्सन मेगल को बताता है कि मुझे कैंसर है और मैं हॉस्पिटल के बेड पे मरना नहीं चाहता, चलो खजाना ढूंढते हैं। वो लोग ऑक्टावियो की बोट लेकर समंदर में खजाना ढूंढने निकलते हैं। विल्सन लिली को अपने पास बुलाता है और उसकी पहचान बदलने के लिए एक नया पासपोर्ट देता है। विल्सन मेगल से कहता है, मेरे जाने के बाद रोना मत, मेरे हिस्से का खजाना तुम रख लेना और मुझे पानी में बहा देना। इतना कहकर विल्सन दुनिया छोड़ देता है। विल्सन के मरने पर सब लोग दुखी होते हैं। वो उसकी आखिरी ख्वाहिश पूरी करते हैं और उसकी लाश को पानी में बहा देते हैं। दारू पीते हुए मेगल मैप को जलाने लगता है और तभी उसको स्पेनिश की बात याद आती है कि रियल मैप में कुछ छेद बने हुए थे।
मिगेल आग बुझाकर मैप सबके पास ले जाता है। वो मैप की कुछ लोकेशन में सुराग करते हुए सबको पूछता है, क्या किसी को पता है पुराने टाइम में लोग नेविगेट करने के लिए क्या इस्तेमाल करते थे? वो मैप के छेदों को सितारों के साथ मैच करता है। लूकस 1550 के हिसाब से सितारों की लोकेशन सेट करता है जब फ्रांसिस्को का जहाज डूबा था। सही लोकेशन मिलने के बाद सब सेलिब्रेट करने लगते हैं। लूकस लिली के पास अपनी प्रॉब्लम लेकर जाता है। लिली के पूछने पर वो बताता है कि मैं शुरू होने से पहले ही खत्म हो जाता हूँ। लिली पूछती है, फिर तुम मुझसे क्या चाहते हो? लूकस कहता है, तुम्हें बहुत एक्सपीरियंस है, मेरी प्रॉब्लम सॉल्व कर दो। लिली उसको कपड़े उतारने के लिए कहती है। फिर वो कहती है, सब कुछ घर वापस आने जैसा होता है। बस इतना कहते ही सितलाली आती है और आगे का मैटर संभालती है। लिली मिगल के पास जाती है। मिगल उसे कहता है, तुम्हें तुम्हारा पासपोर्ट मिल गया, अब तुम फिर से चली जाओगे। लूकस और सितलाली की रंगीन आवाजें सुनते ही एनिस और ऑक्टावियो भी शुरू हो जाते हैं। लिली मिगल को बताती है, कुछ लोग मुझे ढूंढ रहे हैं जो पैसों से नहीं रुकेंगे। सुबह होते ही सब लोग एक आइलैंड पे पहुंचते हैं। सितलाली, मिगल और लूकस पानी के अंदर जाते हैं, जहां उनको फ्रांसिस्को के जहाज का मलबा मिलता है और साथ ही वो खजाने वाला बक्सा भी, जिसे वो पानी से बाहर निकाल लेते हैं। इसे खोलने के लिए तीन चाबियां चाहिए थी और इनके पास तो सिर्फ एक थी। मिगल फिर से फ्रांसिस्को की स्टोरी सुनाता है। तीनों को पार्टी करने का बहुत शौक था। फ्रांसिस्को को जुआ खेलना पसंद था और तीन चाबियां बनाने का आइडिया भी उसी का होगा, लेकिन वो किसी के साथ खजाना बांटना नहीं चाहता था। कहते हैं 1541 में पेड्रो मारा गया, उसके दो साल बाद अलोंसो भी मारा गया, मगर फ्रांसिस्को कभी चाबियां ढूंढने नहीं गया क्योंकि उसकी एक चाबी ही काफी थी इस बक्से को खोलने के लिए। वो थी मूनस्टोन। वो मूनस्टोन लगाता है और खजाने का बक्सा खुल जाता है जो सोने से भरा हुआ था। सब लोगों की आंखें खजाना देखकर चमक जाती हैं। तभी एनिस को कुछ डाउट होता है और देखने के लिए पीछे जाती है। इतने में काना अपने लोगों के साथ वहां आ जाता है। वो सोने का तेंदुआ देखकर कहता है, मैंने इसके बारे में पहली बार तुम्हारे पापा से सुना था, लेकिन अब तो उसको कुछ याद भी नहीं होगा। तभी एनिस पीछे से आती है और काणे के आदमियों को मार देती है। लिली काणे की तलवार ही उसके पेट में घुसा देती है और कहती है, ये विल्सन की तरफ से। काना लिली को गोली मारने वाला था और तभी पीछे से आरियल काणे को गोली मार देता है। मीगल विल्सन की टांग से आखिरी शॉट मारता है और काना मारा जाता है। आरियल कहता है, ये खजाना मेरे म्यूजियम में जाएगा, मगर सब लोग उसको मारने की धमकी देते हैं। फिर आरियल सबके साथ एक डील करता है कि तुम लोग सोना रख लो और ये तेंदुआ मैं रखूंगा, लेकिन लिली तेंदुआ लेकर वहां से भागने लगती है, जिसे रोकने के लिए मीगल उस पर गोली चला देता है। लिली ने कभी सोचा भी नहीं था कि मीगल उस पर गोली चलाएगा। तेंदुआ आरियल के म्यूजियम में चला जाता है। लूकस सबका सोना बेचकर सबके अकाउंट में पैसे डलवा देता है। लिली का हिस्सा सब में बराबर बांट दिया जाता है। विल्सन का हिस्सा मीगल को मिलता है। ऑक्टावियो एनिस के बेटे को उसके पास ले आता है। सितलाली अपने लिए एक आलीशान घर लेती है। लूकस और सितलाली फुल एंजॉय करते हैं। लिली की लाश पुलिस को मिलती है। एक आदमी उसकी शनाख्त करके जाता है। मिगल के पिता होटल में गेम खेलकर खूब एंजॉय करते हैं। इसके बाद मिगल होटल के बाहर जाता है, जहां डैनियला यानी हमारी प्यारी लिली उसका वेट कर रही थी।
Miguel और लिली का प्लान लिली को मारकर डैनियला को जिंदा करना था। Miguel लिली से पूछता है, क्या तुमने कभी टीयर ऑफ फायर के बारे में सुना है? एक ऐसा खजाना जिसे किसी ने आज तक नहीं देखा। और इसी के साथ हमारी इस सीरीज का पहला सीजन खत्म होता है। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी तो एक कमेंट दिल से कर देना, लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक जय हिंद।